नमस्कार, द पब्लिक में आपका स्वागत। इस समय Uttar Pradesh में लोकसभा उपचुनाव की गूंज चल रही है। भारतीय जनता पार्टी हो, Samajwadi party हो या बहुजन समाज पार्टी हो, लोकसभा चुनाव की तैयारियों में अपने चुनाव प्रचार में डटे हुए हैं। बीते बुधवार को बहुजन समाज पार्टी की एक लिस्ट आती है जिसमें उसने अपने स्टार प्रचारकों के रूप में 40 नामों का ऐलान किया था। इस सूची के आने के बाद से Uttar Pradesh की राजनीतिक जो राजनीतिक गलियारा है उसमें एक नई चर्चा शुरू हो गई है। ये चर्चा है Satish Chandra Mishra के नाम को लेकर के, क्योंकि इस स्टार प्रचारकों की सूची में जो 40 नाम है, इन 40 नामों में Satish Chandra Mishra का नाम गायब है। Satish Chandra Mishra का नाम गायब होना बसपा के दृष्टिकोण से बेहद कई मायने रखने वाला माना जा रहा है। राजनीतिक विश्लेषक जो है वो उसके कई अलग-अलग कारण गिनवा रहे हैं। दरअसल साल 2007 में जब बहुजन समाज पार्टी ने पूर्ण बहुमत पा करके Uttar Pradesh में मायावती के नेतृत्व में सरकार बनाई थी, उस समय किसी को भी इसकी उम्मीद नहीं थी कि मायावती की बसपा जो है वो पूर्ण बहुमत लेकर के आएगी। पूर्ण बहुमत में भी दो सौ बासठ सीटें लेकर के आएगी। तमाम तरीके के उस समय जो कयास लगाए जा रहे थे, उन सारे कयासों को धता बताते हुए उस समय बसपा ने पूर्ण बहुमत के साथ अपनी सरकार बनाई थी। उसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण रहा था वो ये था कि जो दलित वोटर्स, जो बसपा के कोर वोटर्स माने जाते थे, दलितों के साथ साथ मुस्लिम वोटर्स को भी मायावती ने जोड़ने का काम किया था। पर 2007 के चुनाव में दलित और मुस्लिम वोटरों के साथ साथ मायावती ने अपने साथ ब्राह्मण वोटर्स को जोड़ने का एक पूरा अभियान चलाया और उस पर खूब मेहनत हुई, खूब काम हुआ। इस काम का जो नेतृत्व था वो Satish Chandra Mishra ने किया था। Satish Chandra Mishra के नेतृत्व में दल, दलित और मुस्लिम के साथ साथ ब्राह्मण बसपा के साथ जुड़ा और जिसका नतीजा था बसपा के खाते में दो सौ बासठ सीटों का आना। समय आगे बढ़ता गया, जो, जो ये समीकरण था उस समीकरण को आगे चल करके social engineering का नाम दिया गया। बसपा आने वाले समय में भी अपना social engineering बरकरार रखी उसने, वो social engineering पर लगातार चलती रही। हालांकि दो सौ बासठ सीटें 2007 में जीतने वाली बसपा के खाते में 2012 में जब विधानसभा, Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव होते हैं तो उस समय वो जो ग्राफ है वो बेहद नीचे आ जाता है और जो सारा सिनेरियो होता है उस चुनाव में वो पूरा चुनाव बदल जाता है।
एक तरफ जहां चुनाव हारने के बाद भी बसपा लगातार उस social engineering को आगे बढ़ाती है। साल 2014 में लोकसभा के चुनाव होते हैं, उस चुनाव में भी बसपा को जबरदस्त हार का सामना करना पड़ता है। यहां तक कि Uttar Pradesh में एक भी लोकसभा सीट पर बसपा जीतने में कामयाब नहीं हो पाती है। फिर 2019 का चुनाव, 2017 में विधानसभा के चुनाव होते हैं। 2017 के विधानसभा चुनाव में बसपा की स्थिति और बुरी हो जाती है और बसपा केवल 19 सीटों पर सिमट करके रह जाती है। फिर 2019 में बसपा जो है वो Samajwadi party के साथ गठबंधन करती है। उस गठबंधन के बाद बसपा के खाते में 10 सीटें आती हैं। हालांकि उसके कुछ समय के बाद मायावती ने Samajwadi party का ये कहते हुए साथ छोड़ दिया था कि बसपा के वोटर वोट जो है वो सपा में गए, पर सपा के अपने वोट बसपा के साथ नहीं जुड़ पाए। हालांकि जो अगर स्थिति का आकलन किया जाए तो बसपा के खाते में 10 सीटें आई थी, जबकि सपा को मात्र 5 सीटें हासिल हुई थी। बहरहाल जो दलित मुस्लिम समीकरण था उसमें जो ब्राह्मणों के जुड़ने का फायदा हुआ बसपा को, वो सीधे सीधे साफ तौर पर देखा गया। साल 2022 में जब विधानसभा के चुनाव हुए तो बसपा एक बार फिर social engineering के सहारे अपने को सत्ता में स्थापित करने के लिए मैदान में उतर गई थी। Satish Chandra Mishra फिर से एक बार उसके अगुआ बने। ब्राह्मणों को अपने साथ जोड़ने के लिए बसपा ने प्रबुद्ध सम्मेलनों का आयोजन की शुरुआत की थी। सबसे पहले प्रबुद्ध सम्मेलन बसपा ने ही आयोजित करना शुरू किया। Satish Chandra Mishra ने इस 2022 के विधानसभा चुनाव में ताबड़तोड़ 150 रैलियां की। उनके परिवार के लोग ब्राह्मणों को जोड़ने के लिए काम करते रहे, लगातार लगे रहे। हालांकि जब विधानसभा के चुनाव का नतीजा आया तो नतीजा बिल्कुल इसके उलट हुआ। 2012 में, 2007 में दो सौ बासठ सीटें, 2012 में 80 सीटें, 2017 के विधानसभा चुनाव में 19 सीटें और 2022 के विधानसभा चुनाव में बसपा केवल एक सीट पर सिमट करके रह गई। एकमात्र उमाशंकर उसके चुनाव टिकट पर चुनाव लड़ करके जीतने वाले विधायक बने। इस समय बसपा का केवल एक ही विधायक है। ऐसे में अब आगामी चुनाव की तैयारियां और प्लस अभी जो इस समय लोकसभा के उपचुनाव हो रहे हैं, जो दो सीटें खाली हुई, एक रामपुर में और दूसरी आजमगढ़ में। रामपुर में बसपा ने अपना उम्मीदवार नहीं दिया। वहां पर दलित मुस्लिम वोटरों को साधते हुए मायावती ने ये चाल चली। मायावती ने वहां पर आजम खान को वॉकओवर देने की कोशिश की। दरअसल वहां पर Samajwadi party ने आजम खान के करीबी को अपना उम्मीदवार बनाया है, इसलिए बसपा ने वहां पर उम्मीदवार नहीं देने का ऐलान कर दिया था। वहीं आजमगढ़ की बात की जाए तो आजमगढ़ के चुनाव में जब 2014 का लोकसभा चुनाव आया तो वहां से मुलायम सिंह यादव चुनाव जीत करके संसद पहुंचे थे। 2019 के लोकसभा चुनाव में उस सीट पर AkhileshYadav वहां से चुनाव लड़े और चुनाव जीते। ध्यान देने वाली बात यह कि 2019 के लोकसभा चुनाव में सपा और बसपा का गठबंधन था। आजमगढ़ के जो लोकसभा सीट है उस लोकसभा सीट का जो समीकरण है वो बेहद अलग माना जाता है। वहां पर स्थानीय जो प्रत्याशी होते हैं उनको वहां पर विजय हासिल नहीं होती है। मुलायम सिंह यादव के परिवार की बात वहां पर और थी, क्योंकि मुस्लिम बाहुल्य इलाका माना जाता है, मुस्लिम वोटर वहां, मुस्लिम जो है वहां पे वोटों को इन्फ्लुएंस करते हैं, इस वजह से उस क्षेत्र में सपा को मजबूत माना जा रहा था। हालांकि सपा के साथ साथ वहां बसपा के वोट जुड़े और इसलिए AkhileshYadav को वहां पर चुनाव में जीत मिली थी। अब अखिलेश यादव के, AkhileshYadav और बसपा का साथ छूट चुका है। वर्तमान समय में AkhileshYadav के भाई Dharmendra Yadav वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। इसके अलावा बसपा ने दो बार के वहां से विधायक रह चुके Shah alam को अपना उम्मीदवार बनाया है। Shah alam जो Guddu Zamali के नाम से जाने जाते हैं, उस क्षेत्र में मजबूत नेता के तौर पर उनकी छवि है, मजबूत नेता माने जाते हैं। इसके चूंकि वो दो बार विधायक रह चुके हैं, सात 2017 के विधानसभा चुनाव में बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ करके वो चुनाव जीत चुके हैं। इसके अलावा अभी जो हाल में चुनाव संपन्न हुए 2022 के विधानसभा के, उस विधानसभा में वो A I M, A I M के टिकट पर चुनाव लड़े थे। हालांकि Guddu Zamali A I M I M के इकलौते ऐसे उम्मीदवार Uttar Pradesh में थे जो अपनी जमानत बचा पाने में कामयाब रहे थे। इसके अलावा A I M, I M ने जितने भी उम्मीदवार अपने उतारे थे सबकी जमानत तक जब्त हो गई थी। इस लिहाज से भी देखा जाए तो Guddu Zamali वहां पर एक मजबूत नेता के तौर पर स्थापित है। अब जब Satish Chandra Mishra का नाम इस सूची से गायब है तो एक तरफ जहां इस चीज की चर्चा है कि कहीं उसका हवाला दिया जा रहा है कि Satish Chandra Mishra स्वास्थ्य कारणों से उस सूची से बाहर हैं, तो कहीं बताया जा रहा है कि वो राज्यसभा में उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है, ऐसे में उनको दिल्ली में रह करके ज्यादा मेहनत करनी है। ये तमाम सारे कारण अब बताए जा रहे हैं। बहरहाल ये देखने खबर ये भी आ रही है कि बहुत जल्दी ही बहुजन समाज पार्टी अपने संगठन में बड़े बदलाव करने जा रही है। ऐसे में ये बड़ा सवाल है कि Satish Chandra Mishra को संगठन में कहाँ रखा जाएगा, संगठन में उनकी क्या भूमिका होगी, या आ, क्या जो अभी बसपा सुप्रीमो मायावती के बाद Satish Chandra Mishra को बसपा में नंबर दो पर गिना जाता है, पर ये जो सूची आई है उसमें मायावती के नीचे जो बसपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं Bhim Rajbhar, उनका नाम है। देखना होगा कि क्या सतीश Satish Chandra Mishra संगठन में बड़े और महत्वपूर्ण पद पर बने रहते हैं या फिर बसपा जो है वो social engineering छोड़ करके और अपने कोर वोटर्स जो उसके दलित और मुस्लिम वोटर्स हैं उनको साधने का प्रयास करेगी। देखना होगा कि क्या अब बसपा social engineering की तरफ से मुंह मोड़ रही है। इस सवाल का जवाब संगठन के बदलाव के साथ ही साथ मिल जाएगा। धन्यवाद।